हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेखा की रसोई, आज हम बनाएंगे गाजर का हलवा, गाजर का हलवा एक ऐसी चीज है ना, जो हर किसी को पसंद आती है, चालो बच्चे हो, बुजुर को या बड़े हो, गाजर का हलवा ठंट के मौसम में खाने में बड़ा ही मज़ा आता है, क चलो फिर बीना कंडेंस मिल्क मिल्क पाउडर और मावा के गाजर का हलवा बनाना सिखते हैं, गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने बड़ी सी कडाई ले ले लिए, ग्यास ओन कर दिया है, और इसमें में तीन से चार बड़ी चमज घी डाल दूगी, मैंने दो किलो गाजर ली है, मैंने गाजर को अच्छे से दो के कद्दू कस कर लिया है, याद रखे गाजर का हलवा बनाने के लिए और इंज वाली गाजर ना ले, पतली पतली लाल लाल लंबी लंबी गाजर ले, जो काफी मीठी होती है, गाजर का हलवा बनाने के लिए ह गाजर को कड़ाई में डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से चला लिजे और इसे 15-20 मिनिट तक आपे आपको मी में से चलाना है जब तक गाजर अच्छे से सौफ ना हो जाए इन सब को अच्छे से आप निक्स कर लिजे गाजर को मैंने फूल पर ही रखा है इसे में बीच बीच में चलाती रूँगी गाजर में से धीरे धीरे पानी खुदने लगेगा आपको इसे चलाना है जब तक गाजर अच्छे से सौफ्ट ना हो जाए गाजर को सौफ्ट होने के लिए मैक्सिमम 10-15 मिनिट्स लगते हैं बस आप इसे कंटिनियूसली बीच बीच में चलाते रिजे इस तरीके से मैं कंटिनियूसली इसे चला रही थी बीच बीच में अब मैं गैस को लो मीडियम फ्लेम पे कर दूंगी और ढखकन ढख दूंगी 5-10 मिनिट्स में और अब इसे ढखकन ढखके पकाऊंगी जब तक गाजर सौफ्ट ना हो जाए हमं धकंट हो चुके हैं हमारे गाजर सौफ्ट हो चुके है बस इसे अव अच़क के मिला लीजे है मेरे गाजर काफी सोच हो चुका है मैंने 같은 kg लीटी अब हम दोओकी कीलो गाजर में 2 लिटर ही दूट डालेंगे क्युक्ति हम ना condensed milk उज़ करisiónगि ना मावा यूजु कर trilogy ना ही विल्क पोडर यूज कर तो हमने दो किलो लाल कलर की गाजर ली ती तो हम इसमें दो लीटर डूद डालेंगे दूद आपको फूल फैट मिल्क ही लेना है मलाई बाला ही दूद लेना है इसमें ताकि हमारा जो गाजर का हलवा है वो काफी टेस्टी बनेगा मैंने दो किलो गाजर में दो लीटर डूद डाल दिया है अब इसे फुल गैस रखना है और बॉइल आने तक पकाना है जब बॉइल आ जाए उसके बाद हमें पूरा दूद को खतम होने तक मतलब जो दूद है वो पूरा भी गायब हो जाए जल जाए तब तक हमें इसमें पक मोर 2 िन अ ज़ Разग भी इन दूद्ध रखन कर दें लीजे मलाई वाला दूद ये यह गाय का दूद होता है मलाय वाला दूद दोता है आप इसमें डालिए गाल us we बनेगा बिल्कुल हल्वाई स्टाइल जैसा बीना हम बीना मावा डाल के बनाने हैं फिर वे काफी टेस्ट्री बनता है बस इस मलाई जब उपर आने लगे तब इसे अच्छे से मिला लीजे और इसमें बॉइल आने लीजे आप देख सकते हो पूरा दूद उपर आ चुका है पूरे मलाई उपर आ चुकी है इसे बस आप कंटिनूजली अच्छे से हिला लीजे अगर हमारे पास मावा ना हो तो हम सिर्फ दूद से ही गाजर का हलवा बना सकते हैं अगर इस तरीके से हम दूद इसमें डालेंगे ना तो गाजर के साथ में ही डूद उबलते उबलते इसमें गाजर गल जाती है तब अगर आप इसमें डूद डाल दोगे ना तो आपका दूद भी मावा का ही काम करेगा दूद में बॉइल आना स्टार्ट हो गया है अब इस स्टेज में आपको गैस को लो मीडियम फ्लेम पे रखना है और जब तक दूद अच्छे से इसमें गायब ना हो जाए तब तक आपको इसे लो मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है और बीच बीच में आप इसे चलाते दीजे अगर आप इसे चलाओगे नहीं तो यह साइड साइड में लगने लग जाएगा स्टिक होने लग जाएगा तो बस इसे लो मीडियम फ्लेम पे रखे बीच बीच में से चलाते डीचे जब तक इसका दूद सारा गायबना हो जाए जब दूद में बॉइल आना स्टार्ट हुआ था उसके बाद मैंने लो मीडियम गैस पे ही हलवे को रखके कंटीनूसली पकाया है अब अल्मोस्ट इसका दूद कम हो चुका है आप देख सकते मैंने लो मीडियम गैस पे ही हलवे को रखके और कंटीनूसली उसी पे पकाया है मुझे लगबग 25 मिनिट हो चुके हैं दूद को सारा जलाने के लिए अब इसमें थोड़ा बहुत ही दूद बच्चा है अब इस स्टेज पे मैं डालूंगी एक चमच के असपास इलाइची पाउडर थोड़े से काजू थोड़ी सी कटी भी बदाम और थोड़ी सी किश्मिश पर इंस सबको अच्छे चाब मिक्स कर लीजे और जब यह बचा हुआ दूद है इसे भी खतम होने तक स्लो मेडियम गैस के उपर ही आपको इसे पकाना है आप देख सकते हो दूद का कलर और औरेंज हो चुका है दूद ऑल्मोस्ट जल चुका है अब जो यह बचावा दूद है इसे भी हमें जलाना है उसके बाद ही हम इसमें डालेंगे शक्कर मेरा दूद ऑल्मोस्ट जल चुका है अब अब ऑब्सर्व हो चुका है गाजर के अंदर अब इस टेच पे मैं डा पर नवाथ कृक्र मेरा अच्छ से ज़का था कि एवाथ जयत qué अधर अगर में आपको स्ट रवी अगर स्ट नेدا से बसे अधर साथ में ज़ता है कि इसमें चुतु जलाने के बाद लेछी इसमें शकछ जाली है इसे अधर रजाए अब शक्कर भी अपना पानी चोड़े कि इसमें तो शक्कर का पानी भी हमें जलाना है तो उसके लिए भी हमें से लो गेस पे रखे 10 मिनिट्स तक और पकाना है जब तक शक्कर का पानी अच्छे से अब्जॉबना मुझा है अब देख सकते हो शक्कर मैंट होके पूरी उपर आ चुकी है शक्कर का भी पानी ऊपर आने लगा है बस इस शक्कर के पानी को भी हमें गाड़ा करना है मतलब मेरा यह है कि हमें गयास को फूल रखिए थोड़ी दे और यह सारे कि सारी जो शक्कर का पानी है वो अब्जॉब यह मंने Вी इसे पकाना है हमारी जो शक्करती भूलत वर पूरी आप्सों कि अप्सकी आप होज़व कर्रों करकी June अचनलब्ग में धावत करें हम्न fox adult Aboriginal और सबिस्टेल के भीडेंहों महारा धरिये आशा करती हूँ आपको मेरी रेसीपी पसंद आई होगी प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल